नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। आइए अब जानते हैं इस अंक की सबसे पहली खबर। हाल ही में जारी किए गए वैश्विक भुखमरी सूचकांक यानी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत का प्रदर्शन निम्न स्तरीय रहा। जीएचआई वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय स्तर पर भुखमरी के व्यापक मापन और निगरानी का एक साधन है। इसके तहत स्कोर के निर्धारण के लिए चार मापदंडों का उपयोग किया जाता है। जीएचआई को कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर हिल्फे के द्वारा संयुक्त रूप से जारी किया जाता है। वेल्ट हंगर हिल्फे जर्मनी का एक निजी सहायता संगठन है। आइए अब जानते हैं इस सूचकांक के प्रमुख निष्कर्ष। इस इंडेक्स के मुताबिक विश्व में लगभग 690 मिलियन लोग कुपोषित हैं, 144 मिलियन बच्चे ठिगनेपन से ग्रसित हैं और सैंतालीस मिलियन बच्चे दुबलेपन से पीड़ित हैं। इसके अलावा वर्ष 2018 में 5.3 मिलियन बच्चों की मृत्यु उनकी पाँच वर्ष की आयु पूर्ण करने से पहले ही हो गई थी। सहारा मरुस्थल के दक्षिणी क्षेत्रों और दक्षिणी एशिया में भुखमरी और कुपोषण का स्तर सबसे ज्यादा है। इन क्षेत्रों में स्थित तीन देश चाड, तिमोर लेस्ते और मेडागास्कर में भुखमरी का स्तर अत्यंत गंभीर है। भारत इस सूचकांक में शामिल 107 देशों में से चौरानवे स्थान पर है। साथ ही बांग्लादेश और पाकिस्तान जैसे पड़ोसी देशों की तुलना में भी भारत निम्न स्थान पर है। सूचकांक के मुताबिक बांग्लादेश पचहत्तरवें और पाकिस्तान अट्ठासीवें स्थान पर है। सत्ताईस दशमलव दो के स्कोर के साथ भारत भुखमरी के मामले में गंभीर स्थिति में है। भारत में दुबलेपन से ग्रसित बच्चों की संख्या सबसे ज्यादा है। वर्ष 2015 से वर्ष 2019 की अवधि में ये स्थिति और गंभीर हो गई थी। बच्चों में दुबलेपन का प्रतिशत वर्ष 2010 से 14 के बीच 15.1 प्रतिशत की तुलना में वर्ष 2015 से 19 की अवधि में बढ़कर 17.3 प्रतिशत हो गया था। सूचकांक के मुताबिक भारत की 14 प्रतिशत जनसंख्या अल्पपोषित है। अगली खबर अंतरिक्ष क्षेत्र से संबंधित है। हाल ही में एक नए शोध में मिल्की वे आकाशगंगा में तारों के निर्माण की प्रक्रिया में हो रही गिरावट को रेखांकित किया गया है। आकाशगंगाएं अधिकांशतः गैस और तारों से निर्मित होती हैं। इसमें आकाशगंगा की अस्तित्व अवधि के दौरान गैसें तारों में परिवर्तित होती रहती हैं। इसलिए आकाशगंगाओं को समझने के लिए ये निर्धारित करने की आवश्यकता होती है कि गैस और तारे दोनों की मात्राएं समय के साथ कैसे परिवर्तित होती हैं। आकाशगंगाओं में तारों के निर्माण की प्रक्रिया लगभग 8 से 10 बिलियन वर्ष पूर्व अपने चरम पर थी, लेकिन वर्तमान में इस प्रक्रिया में निरंतर गिरावट जारी है। इस गिरावट का कारण अज्ञात था, क्योंकि आरंभिक दौर में आकाशगंगाओं में परमाणविक हाइड्रोजन गैस की मात्रा के संबंध में कोई जानकारी प्राप्त नहीं थी। हाल ही में National Centre for Radio Astrophysics यानी एन और रमन अनुसंधान संस्थान के खगोलविदों द्वारा आकाश गंगाओं का निर्माण करने वाले तारों की परमाणविक हाइड्रोजन गैस की मात्रा का मापन किया गया है। इन आरंभिक आकाश गंगाओं में तारों के निर्माण की तीव्र गतिविधि को देखते हुए ये अनुमान लगाया गया है कि आकाश गंगाओं की परमाणविक गैसें केवल एक या दो बिलियन वर्षों में ही तारों की निर्माण प्रक्रियाओं में प्रयोग हो जाएँगी। इसके अलावा यदि आकाश गंगाएँ गैस उपलब्धता को बनाए रखने में विफल रहती हैं तो उनकी तारा निर्माण प्रक्रिया में गिरावट आएगी और ये गतिविधि अंततः समाप्त हो जाएगी। परमाणविक हाइड्रोजन गैस की मात्रा का मापन giant metrewave radio telescope का उपयोग करके किया गया था। इसे खगोल भौतिकीय समस्याओं की निगरानी के लिए एनसीआरए द्वारा स्थापित किया गया था। अगली खबर चुनावों से संबंधित है। आइए अब बात करते हैं चुनावी बॉन्ड्स की। चुनावी बॉन्ड्स जिसे किसी भी भारतीय नागरिक या भारत में निर्मित किसी भी कंपनी द्वारा एसबीआई की ऑथराइज्ड यानी प्राधिकृत शाखाओं से खरीदा जा सकता है। चुनावी बॉन्ड्स योजना की घोषणा केंद्रीय बजट 2017-18 में की गई थी। इसके कई उद्देश्य थे, जैसे काले धन और राजनीतिक फंडिंग में नकदी के उपयोग पर अंकुश लगाना और कर अपवंचन के उद्देश्य से गठित फर्जी राजनीतिक दलों को प्रतिबंधित करना, दानकर्ता की पहचान को प्रकट न करके उसकी राजनीतिक उत्पीड़न से रक्षा करना। हालाँकि चुनावी बॉन्ड से संबंधित कुछ मुद्दे भी हैं, जैसे कॉरपोरेट्स द्वारा इसके दुरुपयोग की संभावना, क्योंकि ये राजनीतिक दलों को कंपनियों द्वारा दिए गए दान पर कोई सीमा आरोपित नहीं करता है। साथ ही संबंधित जानकारी या सूचना के प्रकटीकरण की आवश्यकता को भी इसमें शामिल नहीं किया गया है। इसके अलावा राजनीतिक फंडिंग के मामले में एक समान नियमों का अभाव है, क्योंकि इसमें चुनावी बॉन्ड से प्राप्त लाभ केवल कुछ राजनीतिक दलों तक ही सीमित हैं। उल्लेखनीय है कि केंद्र सरकार और निर्वाचन आयोग द्वारा चुनावी बॉन्ड्स के संबंध में उच्चतम न्यायालय के समक्ष विपरीत मत प्रस्तुत किए गए हैं। केंद्र का मानना है कि राजनीतिक फंडिंग में अनामिकता राजनीतिक दलों द्वारा प्राप्त धन और दान में पारदर्शिता को बढ़ावा देगी। वहीं निर्वाचन आयोग का कहना है कि ये पारदर्शिता को सीमित करेगी और शेल कंपनियों के माध्यम से राजनीतिक फंडिंग के लिए काले धन के उपयोग को प्रोत्साहित करेगी। अगली खबर स्वास्थ्य क्षेत्र से संबंधित है। लैंसेट ने global burden of disease report जारी की। आइए अब जानते हैं इस रिपोर्ट के मुख्य निष्कर्ष। गैर संचारी रोग यानी एनसीडी के कारण होने वाली निःशक्तता और चोटें रोगों की बढ़ती वैश्विक समस्या में सबसे बड़े योगदानकर्ता के रूप में प्रकट हुए हैं। संक्रामक रोगों से होने वाली मृत्यु में अधिक गिरावट हुई है। रिपोर्ट में भारत से संबंधित कुछ निष्कर्ष भी प्रस्तुत किए गए हैं, जैसे वर्ष 2019 में भारत में वायु प्रदूषण, उच्च रक्तचाप, तंबाकू का सेवन, अल्प आहार और ब्लड शुगर का उच्च स्तर मृत्यु के लिए उत्तरदायी शीर्ष पाँच जोखिम कारक रहे हैं। वहीं गैर संचारी रोगों के बारे में रिपोर्ट में कहा गया है कि गैर संचारी रोग ऐसी स्वास्थ्य अवस्था या रोग को संदर्भित करते हैं जो संक्रामक कारकों के कारण उत्पन्न नहीं होते हैं। ये दीर्घावधि तक बने रहने वाले रोग हैं जो आनुवंशिक, शारीरिक, पर्यावरण और व्यवहार संबंधी कारकों के संयोजन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होते हैं। ये रोग प्रतिवर्ष वैश्विक स्तर पर इकहत्तर प्रतिशत मृत्युओं के लिए उत्तरदायी हैं। शारीरिक निष्क्रियता, अस्वास्थ्यकर आहार, तंबाकू का उपयोग और मदिरा का अत्यधिक सेवन इस रोग के सृजक कारक हैं। प्रमुख गैर संचारी रोगों में हृदय रोग, कैंसर, चिरकालिक श्वसन संबंधी रोग और मधुमेह आदि शामिल हैं। आइए अब जानते हैं इन रोगों की रोकथाम के लिए भारत द्वारा उठाए गए कदम। राष्ट्रीय कैंसर, मधुमेह, हृदय रोगों और स्ट्रोक की रोकथाम एवं नियंत्रण कार्यक्रम। इसके अलावा भारत 2025 तक गैर संचारी रोगों से वैश्विक स्तर पर होने वाली असामयिक मृत्युओं की संख्या को 25 प्रतिशत तक कम करने के उद्देश्य से विशिष्ट राष्ट्रीय लक्ष्यों और संकेतकों के साथ राष्ट्रीय कार्य योजना को अपनाने वाला प्रथम देश है। अगली खबर स्वास्थ्य एवं पोषण से संबंधित है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री के अनुसार भारत वर्ष 2022 तक ट्रांस फैट मुक्त होने की दिशा में अग्रसर है। वर्तमान में भारतीय विनियमन के तहत खाद्य पदार्थों में पाँच प्रतिशत तक ही ट्रांस फैट के उपयोग की अनुमति प्रदान की गई है। हालाँकि भारतीय खाद्य संरक्षा और मानक प्राधिकरण यानी फसाई इसे चरणबद्ध तरीके से वर्ष 2022 तक दो प्रतिशत से भी कम करने के लिए प्रतिबद्ध है। वर्ष 2018 में WHO ने वर्ष 2023 तक वैश्विक खाद्य आपूर्ति में औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैटी एसिड्स को समाप्त करने के लिए चरणबद्ध निर्देशिका यानी रिप्लेस नामक एक पहल को आरंभ किया था। रिप्लेस पहल के तहत छह रणनीतिक कार्रवाइयों का प्रावधान किया गया है, जिनमें शामिल है औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैट के आहार स्रोतों और आवश्यक नीति परिवर्तन के लिए परिदृश्यों की समीक्षा करना, औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांस फैट के स्वास्थ्यकर वसा और तेलों के उपयोग द्वारा प्रतिस्थापन को प्रोत्साहित करना, औद्योगिक रूप से उत्पादित ट्रांसफैट को प्रतिबंधित करने के लिए अधिनियम आधारित या विनियामक प्रक्रिया की स्थापना करना। इसके अलावा खाद्य आपूर्ति में ट्रांसफैट की मात्रा का मूल्यांकन करना और निगरानी तथा जनसंख्या में ट्रांसफैट के खपत स्वरूप में परिवर्तन करना। नीति निर्माताओं, उत्पादकों, आपूर्तिकर्ताओं और लोगों के बीच ट्रांसफैट के नकारात्मक स्वास्थ्य प्रभावों के बारे में जागरूकता सृजित करना और नीतियों और विनियमों के अनुपालन को सुनिश्चित करना। आइए अब जानते हैं ट्रांसफैट के बारे में। ये आंशिक रूप से हाइड्रोजनीकृत वनस्पति तेलों, पके हुए और तले हुए खाद्य पदार्थों में मौजूद एक खाद्य विषाक्त पदार्थ है। ये भारत में गैर संचारी रोगों में वृद्धि के लिए एक प्रमुख योगदान करता है। इसके दो प्रकार होते हैं। पहला है प्राकृतिक रूप से पाई जाने वाली ट्रांस फैट। ये कुछ पशुओं की आंतों में और पशुओं से प्राप्त खाद्य पदार्थों जैसे दूध और मांस में विद्यमान होती है। वहीं कृत्रिम ट्रांस फैट की बात करें तो इसे एक औद्योगिक प्रक्रिया के माध्यम से निर्मित किया जाता है। इसके लिए तरल वनस्पति तेलों को हाइड्रोजनीकृत किया जाता है ताकि उन्हें अधिक ठोस बनाया जा सके और खाद्य पदार्थों की शेल्फ लाइफ को बढ़ाया जा सके। ये तेलों और खाद्य पदार्थों के शेल्फ लाइफ को बढ़ाने और उनके स्वाद को बनाए रखने में सहायक होती है।
आइए अब जानते हैं कुछ संक्षिप्त किंतु महत्वपूर्ण खबरों के बारे में। लोकुर समिति। हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने सेवानिवृत्त न्यायमूर्ति मदन बी लोकुर की अध्यक्षता में एक सदस्यीय निगरानी समिति का गठन किया है। ये समिति पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली में फसल कटने के पश्चात कृषि अवशेषों यानी पराली के दहन पर लागू प्रतिबंधों के अनुपालन की निगरानी करेगी। इस समिति की नियुक्ति का उद्देश्य विभिन्न प्राधिकारियों की गतिविधियों या प्रयासों को सुविधाजनक बनाना और उनका समन्वय करना है ताकि समस्या का समाधान किया जा सके। सामूहिक सुरक्षा संधि संगठन CSTO ये रूस के नेतृत्व में कार्यरत एक सैन्य संगठन है जो बाह्य आक्रमण का सामना करने वाले किसी भी सदस्य की सामूहिक रक्षा को सुनिश्चित करता है। सामूहिक सुरक्षा का अर्थ है एक सहयोगी के विरुद्ध किसी आक्रमण को सभी सहयोगी राष्ट्रों के विरुद्ध आक्रमण माना जाएगा। इस संधि की उत्पत्ति सामूहिक सुरक्षा संधि के निष्कर्षों से हुई है, जिसे वर्ष उन्नीस में उज्बेकिस्तान की राजधानी ताशकंद में हस्ताक्षरित किया गया था। इसके सदस्य हैं आर्मेनिया, बेलारूस, कजाकिस्तान, किर्गिज गणराज्य, रूस और ताजिकिस्तान। जैवोपचार यानी बायोरिमीडिएशन। जैवोपचार एक ऐसी प्रक्रिया है जो पर्यावरण के भीतर मौजूद प्रदूषकों को उनकी मूल अवस्था से हटाने और उन्हें निष्प्रभावी बनाने के लिए सूक्ष्म जीवों या उनके एंजाइमों का उपयोग करती है। राष्ट्रीय समुद्र प्रौद्योगिकी संस्थान ने समुद्री सूक्ष्म जीवों और गेहूँ के चोकर के मिश्रण के उपयोग से एक पर्यावरण अनुकूल और अशोधित तेल आधारित जैवोपचारण क्रियाविधि तकनीक विकसित की है। हाइड्रोकार्बन का निम्नीकरण करने वाले ये बैक्टीरिया जीवित रहने के लिए हाइड्रोकार्बन पर निर्भर नहीं होते हैं। हालाँकि उनका एक चयापचयी तंत्र होता है, जहाँ वे कार्बन और ऊर्जा स्रोत के रूप में पेट्रोलियम उत्पादों का उपभोग करते हैं और इस प्रकार तेल के प्रसार को रोकने में सहायक होते हैं। शीथ ब्लाइट रोग। शीथ ब्लाइट राइजोक्टोनिया सोलानी के कारण उत्पन्न होने वाला एक कवक रोग है। इससे संक्रमित पत्तियाँ जीर्ण हो जाती हैं या सूख जाती हैं और शीघ्र ही उनकी मृत्यु हो जाती है, जिससे उपज में गिरावट होती है। शीथ ब्लाइट रोग उच्च तापमान, नाइट्रोजन उर्वरक के उच्च स्तर और फसल आच्छादन की पिचासी से 100 प्रतिशत सापेक्ष आर्द्रता वाले क्षेत्रों में उत्पन्न होता है। वर्षा ऋतु के दौरान पौधे शीथ ब्लाइट के प्रति अधिक सुभेद्य हो जाते हैं। राष्ट्रीय पादप जीनोम अनुसंधान संस्थान NIPGR के एक हालिया अध्ययन से ज्ञात हुआ है कि रोगजनक के कार्यों को संशोधित करने से इस रोग को नियंत्रित किया जा सकता है। कला संस्कृति विकास योजना। संस्कृति मंत्रालय ने केंद्रीय क्षेत्र की योजना कला संस्कृति विकास योजना के विभिन्न घटकों के तहत आभासी या ऑनलाइन मोड में सांस्कृतिक कार्यक्रमों या गतिविधियों को आयोजित करने के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। कला संस्कृति विकास योजना यानी KSVY एक क्षत्रक योजना है, जिसे देश में कला और संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए प्रारंभ किया गया है। कला संस्कृति विकास योजना में कई उपयोजनाएं।
योजनाएं शामिल हैं, जिनके माध्यम से सांस्कृतिक संगठनों को वित्तीय सहायता प्रदान की जाती है, जिनमें शामिल हैं कला और संस्कृति के संवर्धन के लिए वित्तीय सहायता योजना, सांस्कृतिक अवसंरचना के निर्माण के लिए वित्तीय सहायता योजना और अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की सुरक्षा के लिए योजना। बाबा बंदा सिंह बहादुर। हाल ही में प्रधानमंत्री ने बाबा बंदा सिंह बहादुर जी की 350वीं जयंती पर श्रद्धांजलि अर्पित की है। उनका जन्म एक मिन्हास राजपूत परिवार में हुआ था। वे एक सिख योद्धा थे। उन्हें 18वीं शताब्दी की शुरुआत में श्री गुरु गोविंद से भेंट होने के बाद मुगल साम्राज्य के विरुद्ध किए गए संघर्ष के लिए जाना जाता है। वे जमींदारी व्यवस्था के उन्मूलन और भूमि के वास्तविक जोतदार को स्वामित्व अधिकार दिलाने वाले के रूप में भी प्रसिद्ध हैं। 1715 ईस्वी में बंदा बहादुर को फर्रुखसियार ने पराजित कर दिया था और 1716 में इनकी हत्या कर दी गई थी। इसके साथ ही ये अंक समाप्त होता है। अगले अंक में फिर मुलाकात होगी कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।